दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। Uttar pradesh को लेकर अब भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ दोनों कुछ बेचैन नजर आ रहे हैं। इतने सालों तक तो बेचैनी दिखाई नहीं देती थी, सामने नहीं आती थी, लेकिन अब सामने आ गई है। भारतीय जनता पार्टी के जो सांगठनिक मामलों के राष्ट्रीय महासचिव हैं बीएल संतोष, और जो पार्टी के Uttar pradesh प्रभारी हैं, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं राधा मोहन सिंह, ये दोनों लोग Uttar pradesh की राजधानी लखनऊ में आजकल वर्चुअल में सारे संवाद होते हैं, लेकिन वो लोग बाकायदे फिजिकल यानी उपस्थित होकर मीटिंग कर रहे हैं और वो मीटिंग्स के बाद उन्होंने बयान भी दिए हैं। बड़ा संतोष जाहिर किया है योगी जी की सरकार को लेकर। अभी ट्वीट, ट्विटर पर मैं देख रहा था कि जो ट्वीट किया है बीएल संतोष ने, उन्होंने कहा है कि कोरोना के दौर में फेज़ टू में भी योगी जी ने बहुत बढ़िया से मैनेज किया है Uttar pradesh को। अब ये जो बात है, अब ये किसी के न गले उतर, उतर, उतर सकती है और न तो आ, समझ में आ सकती है कि आखिर ये बयान क्यों देना पड़ा। कोई और बयान दे देते कि Uttar pradesh में पंचायती राज इलेक्शंस में हम उतनी बुरी परफॉर्मेंस हमारी नहीं है जितनी कि कहा गया, कुछ और कह देते, लेकिन अब उन्होंने कहा कि कोरोना में परफॉर्मेंस अच्छा है। क्या इसलिए केवल कि डेटा यानी आंकड़ों में जो कलाबाजी की गई है, जिसको लेकर पूरी दुनिया में चर्चा है और दुनिया भर की चर्चा का जो असर है वो भारत सरकार पर भी पड़ा है, भारत की छवि पर भी पड़ा है, लेकिन हम उस पर आज नहीं जाएंगे। हम ये कह रहे हैं कि जो एक बड़ा सवाल Uttar pradesh और देश की सियासत में आज तैर रहा है कि क्या Uttar pradesh में नेतृत्व परिवर्तन के लिए भारतीय जनता पार्टी और RSS तैयार हो रहे हैं, या ये महज एक शिगुफा है। महज कोविड नाइन्टीन से जो उसकी जो विफलताएं हैं शासन की, मोदी सरकार की और योगी सरकार की, क्या इन दोनों से लोगों का ध्यान हटाने के लिए रामदेव प्रकरण की तरह या दूसरे और बहुत सारे प्रकरणों की तरह यह भी एक डाइवर्जन यानी ध्यान हटाऊ टैक्टिस है, या सच में कुछ होने जा रहा है? हम इसी की आज पड़ताल करेंगे अपने इस छोटे से कार्यक्रम में। दोस्तों, Uttar pradesh हम सब जानते हैं कि देश का सबसे बड़ा प्रदेश है और सबसे बड़ा प्रदेश ही नहीं है, दुनिया में जितने मुल्क हैं और उनके अंदर जितने प्रदेश हैं उनमें भी सबसे बड़ा है। और एक आंकड़ा, दुनिया में जितने मुल्क हैं अगर उन सबकी आबादी देखा जाए तो पाँचवें नंबर पर एक देश के पैमाने पर अगर देखा जाए, एक देश की इकाई मानकर चला जाए तो Uttar pradesh पांचवीं पोजीशन रखता है आबादी के हिसाब से। ऐसे बड़े प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी अगर अगला चुनाव यानी 2022 के शुरू में होने वाला चुनाव अगर नहीं जीत पाती, जैसा कि वो बंगाल में नहीं जीत पाई जबकि बहुत उसको आशा थी, तो हालात बहुत खराब होंगे। और 2024 की लड़ाई जो लोकसभा में होनी है मोदी बनाम विपक्ष की, उसके लिए सेमीफाइनल समझे जाने वाला ये जो चुनाव Uttar pradesh का है वो बहुत कुछ कह जाएगा और बहुत कुछ दीवार पर लिख जाएगा। इसलिए मुझे लगता है कि Uttar pradesh को लेकर वाकई बीजेपी और RSS के लिए एक सिरदर्द साबित हो रहा है। अब सिरदर्द इसलिए भी साबित हो रहा है कि अगर वो आज की तारीख में योगी जी को हटाने की बात करें तो ये भी बड़ी मुश्किल है, क्योंकि योगी जी उन मुख्यमंत्रियों की तरह नहीं है जिनको आप हटा दें और सब कुछ सहज रहे। आप कर्नाटक में येदियुरप्पा साहब को इतनी सारी विधायकों की चिंता और विधायकों की इतनी सारी जो नाराजगी है उसके बावजूद तो हटा नहीं पा रहे हैं, तो आप योगी जी महाराज जैसे एक जो पिछले चार एक सालों में जो इतनी ताकत उन्होंने बटोर ली है और आपने उनको हिंदुत्वा हृदय सम्राट के रूप में जो एक पेश कर दिया है, एक हिंदुत्वा का कठोर चेहरा, एक और ज़्यादा तगड़ा चेहरा, तो आप जैसे आडवाणी के ज़माने में अटल जी सॉफ्ट चेहरा थे, आडवाणी जी कठोर चेहरा थे। जब आडवाणी जी मुलायम चेहरा बन गए तो मोदी जी कठोर चेहरा बन गए। तो उसी तरह से आज थोड़ा अगर मोदी जी को माना जाए कि उनको RSS कहे कि नहीं वो तो बड़े बैलेंस अब हो गए हैं, तो हमारे सामने एक योगी जी महाराज हैं जो और ज़्यादा कठोर आगे रहेंगे। तो हमारा कहना है कि ऐसी स्थिति में RSS और बीजेपी के लिए अपने हिंदुत्व के इस चेहरे को, क्योंकि हिंदू धर्म का कोई रिश्ता हिंदुत्व से नहीं है, मैं बार-बार अपने श्रोताओं अपने दर्शकों को ये बताता चलता हूं। हिंदुत्व एक राजनीतिक विचारधारा है, हिंदू एक धर्म है, एक कर्म है, जो लोग मानते हैं, पता नहीं इसकी कितनी कितनी सोच है, कितनी कितनी धारा है, कितने कितने पक्ष हैं। कोई गीता को मानता है, कोई रामायण को मानता है, कोई वेद को मानता है, कोई पुराण को मानता है, कोई किसी को नहीं मानता है, फिर भी अपने को हिंदू कह देता है। लेकिन ये हिंदुत्व जो है वो दरअसल RSS है, दरअसल वो RSS की विचारधारा है। और ऐसे में RSS ने जिस विचारधारात्मक चेहरे को योगी के रूप में स्थापित किया है Uttar pradesh में, क्या Uttar pradesh के अगले चुनाव में जीत हासिल करने के लिए उसको हटा देगी?
असल में ये सारी जो लड़ाई और सारी जो झगड़े की शुरुआत है तब हुई जब बंगाल का चुनाव बीजेपी हार गई। बंगाल में स्टार कैंपेनर योगी जी महाराज भी थे, मोदी जी थे, शाह जी थे, उसके बाद तीसरे नंबर पर योगी जी महाराज थे। और भी जगह, यहाँ तक कि केरल जैसे प्रदेश में भी योगी जी स्टार प्रचारक थे। वहाँ क्या नौबत आई, क्या बीजेपी की परफॉर्मेंस हुई, हम सब जानते हैं। तमिलनाडु भी वो गए। तो हमारा कहना है दोस्तों कि आज की तारीख में योगी जी की परेशानी यह है कि मोदी जी और शाह जी को अब लगता है कि अगर Uttar pradesh में योगी जी के कारण हार मिली तो 2024 प्रभावित हो जाएगा। और हार क्यों मिलेगी? क्यों? क्योंकि कोविड 19 का जो सर्वाधिक मिसमैनेजमेंट हिंदी हार्टलैंड में कहीं हुआ है तो Uttar pradesh बिहार में हुआ है, और Uttar pradesh उसमें अग्रगण्य है। कौन नहीं जानता पंचायती राज चुनाव में कितनी बुरी स्थिति हुई है। पंचायती राज इलेक्शंस के, के बारे में कहा गया कि यह सुपर स्प्रेडर था। जिस तरह से उत्तराखंड में होने वाला कुंभ मेला वो एक सुपर स्प्रेडर था, वैसे पंचायती राज इलेक्शन भी सुपर स्प्रेडर था। आज भी उसको लेकर जो टीचर्स लगे थे, बहुत सारे कर्मचारी जो लगे थे, उनको लेकर भी बात चल रहा है कि कितनों की मौतें हुई और कितनों को मुआवजा मिलेगा। तो ऐसे में दोस्तों आंकड़े भी सही नहीं है, ये पूरी दुनिया मान रही है Uttar pradesh के। तो ऐसी स्थिति में माना यह जा रहा है कि अगर Uttar pradesh में कुछ भी गड़बड़ हुआ तो लोकसभा चुनाव पर बहुत बुरा असर पड़ जाएगा। इस बीच में हुआ यह था कि केंद्र ने अरविंद शर्मा नाम के एक आईएएस ऑफिसर को, जो सचिव स्तर के थे और मोदी जी और शाह जी के बहुत करीबी थे क्योंकि गुजरात का डर है उनका, उनको सचिव पद से इस्तीफा दिला करके बड़े अफसर थे, Uttar pradesh के ईस्टर्न पार्ट के रहने वाले थे, जहां संजोगवश जहां से मैं भी आता हूं, और वहां से आते थे और एक खास समुदाय के वो रहने वाले हैं जिसकी Uttar pradesh के पूर्वी इलाके में ही काफ़ी मजबूत पकड़ है। तो ऐसे में माना गया था कि उनको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाकर प्रशासन को चुस्त किया जा सकेगा, लेकिन योगी जी तो योगी जी हैं, वो मठ की तरह सरकार भी चलाते हैं और उन्होंने अरविंद शर्मा को एमएलसी तो बनने दिया, लेकिन डिप्टी चीफ मिनिस्टर क्या कैबिनेट मंत्री भी नहीं बनने दिया। बताया जाता है कि इससे सेंटर बहुत नाराज है, यानी मोदी जी और शाह जी बहुत नाराज हैं। नाराज कितने हैं ये कोई नहीं जानता, नाराज हैं भी कि नहीं, लेकिन अटकलें यही हैं अंदर से लेकर बाहर तक। अरविंद शर्मा अब Uttar pradesh के पूर्वी इलाकों में घूमकर अपना देखते हैं कामकाज पार्टी का, लेकिन प्रशासन में उनकी कोई पकड़ नहीं है। बीएल संतोष, राधा मोहन सिंह, तमाम लोगों ने मिल करके और चीफ मिनिस्टर से, डिप्टी चीफ मिनिस्टर्स जो दोनों हैं, मौर्य जी हैं, केशव प्रसाद मौर्य जी, इनको चीफ मिनिस्टर बनाने की बात बीजेपी ने की थी। दिनेश शर्मा हैं एक दूसरे डिप्टी चीफ मिनिस्टर, इनसे भी स्वतंत्र देव सिंह हैं, प्रदेश बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष हैं। तमाम नेताओं से मिलकर अब क्या रिपोर्ट उन्होंने सबमिट की है या सबमिट करने वाले हैं आला कमान को, ये तो बीजेपी जाने, ये तो RSS जाने, लेकिन इतना तय है कि योगी जी महाराज के तख्त का मामला जो है वो वाकई बीजेपी RSS को न निगलते बन रहा है न उगलते बन रहा है। योगी जी इस स्थिति में जरूर आ गए हैं कि बीजेपी के दोनों ताकतवर नेताओं और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लिए भी फैसला लेना बहुत मुश्किल साबित हो रहा है। ऐसे में दो प्रश्नों के साथ मैं आज की चर्चा का समापन करता हूं। पहला, क्या मोदी जी और शाह जी और RSS का नेतृत्व बेहतर पॉलिटिकल परफॉर्मेंस Uttar pradesh के चुनाव में बीजेपी की हो, इसके लिए क्या योगी जी को कुर्बान करेंगे? और दूसरा, अगर इसकी स्थिति नहीं आती है या ये जोखिम मोल नहीं लेना चाहेंगे तो क्या वो अरविंद शर्मा को निकट भविष्य में जल्दी ही डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाकर योगी राज से नाराज ब्राह्मणों को और भूमिहार समुदाय के लोगों को भी खुश करना चाहेंगे और साथ में प्रशासन को थोड़ा चुस्त भी? ये दो बड़े प्रश्न हैं, क्योंकि Uttar pradesh हो या बीजेपी हो, यहाँ की जो राजनीति है दोस्तों वो कोई केरल तमिलनाडु की तरह नहीं है या इवन बंगाल की तरह नहीं है। यहाँ दो धारा का कोई संघर्ष नहीं है कम्युनिस्टों की तरह। यहाँ जात का धर्म का मामला होता है। बीजेपी जैसी पार्टी जाति धर्म पर जाती है। तो ऐसे में अगर Uttar pradesh के ब्राह्मणों में वाकई एक विभाजन है, भूमिहार नाराज हैं और केवल वो ये मानते हैं कि कुछ खास समुदायों तक ही सीमित केवल योगी महाराज की सत्ता है, तो क्या उनको पटाने के लिए अरविंद शर्मा वाकई काम आ सकते हैं? ये एक बड़ा प्रश्न है। और यहीं पर मैं आज की चर्चा समाप्त करता हूं कि योगी जी इतने सहज, इतने आसान नहीं हैं कि RSS ने जो उनको कभी गद्दी पर बैठाया था, आज वो मोदी जी, योगी जी, मोदी जी या शाह जी या RSS के भी कुछ एक नेताओं के इच्छा अनुसार अचानक कोई परिवर्तन हो जाए, बदलाव हो जाए। मुझे लगता है कि शायद कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा योगी जी को भी और मोदी जी को भी। देखना है वो कंप्रोमाइज़ क्या होता है। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।